रूप से पुलिस ने राजनीतिक दुर्भावना में आकर के एक जनप्रतिनिधि के घर पर जिस तरीके से कार्रवाई करी है, रात्रि के दो बजे जाकर के दबिश देना, नशे की हालत में दबिश देना, महिलाओं को, बच्चों को उत्पीड़ित करना।
ये जो तौर तरीका था पुलिस का वो अच्छा नहीं था। दोहरा रवैया अपनाया जा रहा है। सत्ता का मामला होगा तो पहले जांच करके तब कार्रवाई करेंगे और पता नहीं चलेगा कब जांच हुई, कब कार्रवाई हुई, क्या कार्रवाई हुई। और विपक्ष का मामला होगा तो पहले कार्रवाई करके फिर जांच करेंगे। ये दोहरा पैमाना नहीं होना चाहिए।
ये जो कुछ भी यहाँ पे कानपुर में हो रहा है, ये शहर के अंदर टेरर का माहौल बनाने के लिए हो रहा है।
कानपुर में सपा विधायक इरफान सोलंकी के ऊपर आगजनी का आरोप लगने के बाद पूरे उत्तर प्रदेश में सपा में एक हलचल सी मची हुई है। खुद सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने इसमें संज्ञान लिया है, क्योंकि विधायक ने उनके पास अपनी सफाई रखी है कि उस समय जब आग लगी तो मैं था ही नहीं, प्लाट में आतिशबाजी से आग लगी है। विधायक के परिजनों ने भी आतिशबाजी के वीडियो दिखा करके ये दावा किया है कि उस समय हमारे घर का कोई नहीं था, बच्चे आतिशबाजी कर रहे थे। अखिलेश यादव जी ने खुद एक प्रतिनिधिमंडल ग्यारह विधायकों का अपना भेजा है कानपुर में। उस प्रतिनिधिमंडल में मनोज पांडे जी के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल आया है, जिसमें ग्यारह विधायक हैं, जिन्होंने पहले इरफान सोलंकी की फैमिली से मिले, पूरा सबूत इकट्ठा किया। जब उन्हें लगा कि सबूत में कुछ दम है तो उस सबूतों को लेकर के वो पुलिस कमिश्नर कानपुर के बीपी जोगदंड से मिले हैं और उनसे कई मतलब कठोर शब्दों में एक बात रखी है कि ये इरफान सोलंकी एक विधायक है और विधायक के घर में इस तरह रात में दो बजे पुलिस का जा के छापा डालना गलत है। विधायकों ने क्या बात रखी है, क्या मांग की है, मेरे साथ मौजूद है विधायक जी यहाँ पे हैं। मैं उस प्रतिनिधिमंडल से बात कर लेता हूँ। क्या नाम सर, क्या नाम आपका, क्या रखी बात आपने?
मेरा नाम डॉक्टर आर के वर्मा है, मैं रानीगंज प्रतापगढ़ से विधायक हूँ। जो घटना यहाँ पर घटित हुई है, निश्चित रूप से पुलिस ने राजनीतिक दुर्भावना में आकर के एक जनप्रतिनिधि के घर पर जिस तरीके से कार्रवाई करी है, रात्रि के दो बजे जाकर के दबिश देना, नशे की हालत में दबिश देना, महिलाओं को, बच्चों को उत्पीड़ित करना, यह निश्चय यह दर्शाता है कि कानपुर की पुलिस को कानून का खौफ नहीं है, स्वयं कानून का पालन नहीं कर रही है। किसी भी जनप्रतिनिधि के घर दो बजे रात्र को झूठे आरोपों में घर के भीतर जाकर के तांडव करना, यह पुलिस रेगुलेशन एक्ट 104, 105, 106 का अतिक्रमण है। पुलिस ने अपने ही एक्ट का अतिक्रमण किया है। और दूसरी चीज़ यह है कि जो घटना बताई जा रही है उस घटना से विधायक जी का कोई वास्ता नहीं था, विधायक जी के परिवार से कोई वास्ता नहीं था। अगर उस घटना को सच भी माना जाए तो विधायक जी वहां पर उपस्थित भी नहीं रहे हैं। इसके बावजूद विधायक जी के घर में घुस करके पुलिस की कार्रवाई, उनके नाम के साथ गाली गलौज करना, परिवार के साथ गाली गलौज करना, यह पुलिस की जो शैली है वह निंदनीय है। इसकी पूरे प्रदेश में घोर भर्त्सना की जानी चाहिए। और पुलिस को कानून का पालन अगर स्वयं पुलिस नहीं करेगी तो जनता से कैसे अपेक्षा करती है, गुंडे अपराधियों से कैसे अपेक्षा करती है। इसलिए मैं इस कार्रवाई की निंदा करता हूं, जिसमें बिना आरोपों की पुष्टि हुई है, बिना आरोपों के साथ सबूत के पुलिस ने एक विधायक के घर पर जा कर के जिस तरीके की कार्रवाइयाँ करी हैं। और दूसरी चीज़ यह है कि अगर विधायक नहीं, एक आम आदमी भी है तो भारत के संविधान में यह व्यवस्था है कि यदि कोई बड़ी घटनाक्रम जो अपराध की श्रेणी में हो, वह कारित हो रहा हो, किसी के घर में लूट हो रही हो, हत्या हो रही हो, तो रात्रि के दो बजे पुलिस वहां पर जा सकती है, दरवाजा तोड़ करके।
ये विधायक जी का ये कहना है, एक मिनट,
लेकिन लेकिन एक आम आदमी भी हो और बिना किसी गंभीर घटना के, बिना किसी आरोप के पुष्टि के, बिना साक्ष्य सबूत के किसी भी व्यक्ति के घर पर पुलिस जाकर के रात्रि के दो बजे दरवाजा तोड़ करके नहीं घुस सकती है और उन लोगों के साथ दुर्व्यवहार नहीं कर सकती है।
ये बातें इन्होंने कमिश्नर से रखी है। कानपुर के विधायक हैं अमिताभ वाजपेयी जी, जो कल ही कोर्ट से अपने मुकदमे में उनको एक उनके मुकदमे में सजा हुई थी, हालांकि उन्होंने अपील दाखिल करके जमानत भी उनको मिल गई है। उस दिन इरफान ने सबसे पहले इनको भी फोन किया था, इन्होंने कमिश्नर से बात भी की थी, हालांकि इस बात का उन्होंने कमिश्नर से जिक्र भी किया। इरफान अमिताभ वाजपेयी से बात करते हैं कि उन्होंने क्या बात रखी है, क्या बात हुई थी उस दिन की, आपने क्या रखी बात?
जो दौर तरीका था पुलिस का वो अच्छा नहीं था, दोहरा रवैया अपनाया जा रहा है। सत्ता का मामला होगा तो पहले जांच करके तब कार्रवाई करेंगे और पता नहीं चलेगा कब जांच हुई, कब कार्रवाई हुई, क्या कार्रवाई हुई। और विपक्ष का मामला होगा तो पहले कार्रवाई करके फिर जांच करेंगे। ये दोहरा पैमाना नहीं होना चाहिए। जिस तरह से विधायक के घर में कूदे हैं, विधायक की सुरक्षा को खतरा है। इस कानपुर में तो गाड़ियां पलटी हैं पहले भी, यानी किसी गाड़ी कब पलट जाए। तो भाई आपने घटना नहीं पढ़ी?
दोहरा पैमाना कैसे कहा आपने?
एक कोर्ट से एक रीडर ने एप्लीकेशन दी थी कि कोई मंत्री जी हमारे यहाँ जजमेंट की कॉपी लेकर के भाग गए थे और वो उसके बाद वो उस पर तहरीर गई, तहरीर पे आज तक जांच रिपोर्ट सामने नहीं आई। और वहीं एक जो इंस्पेक्टर कूदे हैं बाउंड्री फांद के, उनके थाना क्षेत्र में रोमिल सरकार हत्याकांड हुआ, तेरह चौदह दिन हो गए, उसके माँ बाप मारे मारे फिर रहे हैं। वो टीमें, बारह टीमें उसके खुलासे के लिए नहीं लगाई जा रही हैं, वो टीमें इरफान सोलंकी के दमन के लिए लगाई जा रही है ताकि विपक्ष बोल ना सके। अमिताभ वाजपेयी है तो उसको ऐसे मुकदमे में फंसा दीजिए, इरफान सोलंकी उसको ऐसे फंसा दीजिए, मोहम्मद हसन रूमी इनको ऐसे फंसा दीजिए, ताकि शहर में विपक्ष की आवाज़ बंद हो जाए। लेकिन हम समाजवादी लोग हैं, हम लोग डरने दबने वाले नहीं हैं। आप कितने भी अत्याचार करो, कितने जुल्म सितम करोगे, हम लोग जनता के हित की आवाज़ उठाते रहेंगे। हमारी पुलिस से मांग है कि जो मुकदमा दर्ज हुआ उसकी निष्पक्ष जांच हो। जो सबूत हमने दिए हैं उससे बेहतर सबूत पुलिस को मिल सकते हैं, पुलिस को और बेहतर सबूत जुटाने चाहिए और उस पर ठोस कार्रवाई करे। जो दोषी पुलिस अधिकारी है उनके ऊपर कार्रवाई करे। जनता के अंदर निष्पक्षता का संदेश जाना चाहिए।
कानपुर में इरफान सोलंकी के पड़ोसी विधायक हैं जो उनसे घर के कुछ ही दूर पर रहते हैं, रूमी हसन, ये भी मौके पे थे वहाँ पे, और इनसे पूछ लेते हैं कि इन्होंने कमिश्नर से क्या बात रखी है। आप तो पड़ोसी हैं उनके, आग लगी आपको भी पता चला होगा, तो उसमें क्या सच्चाई निकल के आ रही है?
देखिए, जो आग लगी है वो पड़ोस में, उस प्लाट के पड़ोस में आतिशबाजी के जो चिंगारियां गई उससे लगी है। उसका पूरा फुटेज हमने कमिश्नर साहब को दे दिया है। ये जो कुछ भी यहाँ पे कानपुर में हो रहा है, ये शहर के अंदर टेरर का माहौल बनाने के लिए हो रहा है कि एक, एक आदमी दूसरे आदमी से दुश्मनी निकालने के लिए तहरीर दे देगा और वो इतना डर जाएगा कि पुलिस रात में आएगी। जब विधायक के घर में पुलिस रात में आ जा रही है, उसकी गुनाह साबित नहीं हो रहा है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रहा है, इन्वेस्टिगेशन बाद में हो रहा है, दबिश पहले पड़ रही है, कूद के अंदर गेट के अं-, अंदर जाकर उनके बच्चों के साथ अभद्रता की जा रही है। आज हम लोगों ने सारी शिकायतें करी है। हमारा तो सिर्फ ये कहना है उत्तर प्रदेश सरकार से कि 403 विधायकों को ये प्रिविलेज है कि उनको विधायिका का प्रोटोकॉल उनका सुरक्षित रहना चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से भी मेरी ये मांग है कि अगर आपके नेतृत्व में 400, आप सत्ता पक्ष के मुख्यमंत्री हैं, नेता सदन है, नेता सदन का कोई भी सदस्य माननीय आपके, आपके, आपकी उसकी जिम्मेदारी है उसकी सुरक्षा करना, अगर बेगुनाह है तो उसकी बेगुनाही साबित होने तक ऐसे टेरर का माहौल न बनाया जाए। हम तो ये मांग करते हैं कि लोकतंत्र के अंतर, जो लोकतंत्र का गला जिसे घुटता नजर आ रहा है, आज हम विधायक हैं, हम कोई राजनीतिक दबाव किसी अधिकारी पे बनाने के योग्य नहीं बचे हैं। अगर हम थोड़ी सी बात रख देंगे उसके सामने तो कहेगा सरकारी काम में बाधा डाल दी, दो साल की इसको सजा होगी, इसकी विधायिका चली जाएगी। ऐसा माहौल बनाकर पूरी तरीके से सत्ता पक्ष एक सत्ता के नशे में विपक्ष के विधायकों को आने वाले चुनाव की तैयारी की नजर से देख रहा है। हम लोग इससे डरने दमने वाले नहीं हैं।
एक और विधायक है, इनसे पूछ लेते हैं, क्योंकि कहते हैं उत्तर प्रदेश में दावा किया जाता है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार में पुलिस नियमता कानून से कार्रवाई कर रही है। इनका क्या कहना है? सर क्या नाम है आपका? क्या मुख्यमंत्री से न्याय नहीं मिला? उनसे तक नहीं पूछे आप।
बिशंबर सिंह यादव, विधायक बबेरू बांदा। देखिए, आग लगाने का कोई औचित्य नहीं बनता था। ये साजिश के तहत, सरकार की साजिश है, उसमें जो आग लगाई गई प्लाट में और वो महिला बोल रही है एक पत्रकार के इंटरव्यू में कि रिजवान ने आग लगाई है, इरफान का नाम तो दो दिन बाद शामिल किया जाता। पूरी सरकार की साजिश है फंसाने के लिए, इरफान सोलंकी को फंसाने के लिए और उन्हें जेल भेजने के लिए, उन्हें सदस्यता समाप्त कराने के लिए केवल सरकार की साजिश है। ये समाजवादी पार्टी के लोगों को डराना धमकाना चाहते हैं और जनता में भय पैदा करने का काम सरकार कर रही है।
ये विधायक जी का कहना है कि सरकार की साजिश है आग लगाने पे। एक और विधायक जी हैं, पूछ लेते हैं कि ये बात आखिर मुख्यमंत्री किसी पार्टी के हो, विधायकों के लिए वो सर्वोच्च सदस्य होते विधानसभा में, उनके पास क्यों नहीं रखी और विधानसभा अध्यक्ष के पास क्यों नहीं रखी? क्या वो विधायक जी उधर जाके बात कर रहे हैं? लेकिन चलिए, ये चार पांच विधायक जो भी ग्यारह विधायक हैं, सबके मर्ज से एक ही बात निकल के आई है कि वो इरफान सोलंकी को निर्दोष मान रहे हैं और विधायक के घर पुलिस गई, ये उन्होंने अपनी प्रतिष्ठा से जोड़ लिया है। इस मामले में पुलिस कमिश्नर क्या जांच करते हैं, क्या कार्रवाई करते हैं, क्या जांच में हकीकत निकल के आती है, ये देखने वाली होगी। और इरफान को कहाँ से राहत मिलेगी, ये भी देखने वाली बात होगी। अगर इरफान दोषी हैं, रिजवान दोषी हैं, तो पुलिस को कार्रवाई किस स्तर पे अब करेगी, ये भी देखने वाली बात होगी। रंजय सिंह।